भगवान ने कहा जाता है कि एक शाश्वत अश्वत व्रिक्ष है जिसकी जड़े तो उपर की और हैं और शाखाएं नीचे की और तथा पत्तियां व्यादिक स्तोत्र हैं जो इस व्रिक्ष को जानता है वह वेदों का ज्याता है इस व्रिक्ष की शाखाएं उपर तथा नीचे फैली हुई है और प्रकृति के तीनों गुनों द्वारा पोशित है इसकी टेहनिया इंद्रिय विशे है इस व्रिक्ष की जड़े नीचे की और भी जाती है तो जो मानव समाज के सकाम कर्मों से बंधी हुई है इस व्रिक्ष के वास्विक सवरूप का अनुभव इस जगत में नहीं किया जा सकता कोई भी नहीं समझ सकता कि इसका आदी कहा है अंत कहा है या इसका आधार कहा है लेकिन मनुश्य को चाहिए कि इस द्रिड मूल द्वारा व्रिक्ष को विरक्ती से के शष्टर से काट गिराए तथ पश्चात उसे ऐसे स्थान की खोज करनी चाहिए जहां जाकर लोटना न पड़े और जहां उस भगवान की शरन ग्रहन कर ली जाए जिससे अनादिकाल से प तत्व को समझते हैं जिनोंने भोतिक काम को नश्ट कर दिया है जो सुख तथा दुख के द्वंद से मुक्त हैं और जो मोह रहित होकर परम पुरुष के शरनागत होना चाहते हैं वे उस शाश्वत राज्य को प्राप्त होते हैं वह मेरा परमधाम ना तो सूर्य या चंद्रमा के द्वारा प्रकाशित होता है ना अगनी या बिजली से जो लोग वहां पहुंच जाते हैं वे इस बहुतिक जगत में फिर से लोट कर नहीं आते इस बद्ध जगत में सारे जीव मेरे शाश्वत अंश हैं बद्ध जीवन के कारण वे छेहों इंद्रियों से घोर संघर्ष कर रही हैं जिन में मन भी सम्मिलित है इस संसार में जीव अपनी दिहात्म बुद्धी को एक शरीर से दूसरे शरीर में उसी तरहां ले जाता है जिस तरह वाजू सुगंधी को ले जाता है इस परकार वे एक शरीर धार्न करता है और फिर इसे त्याग कर दूसरा शरीर धार्न करता है इस परकार दूसरा स्थूल श्रीड धार्न करके जीव विशेश परकार का कान, आंख, जीब, नाक तथसपर, शिंद्रियां त्वचा प्राप्ट करता है जो मन के चारों और सपुन्जित है इस परकार वह इंद्रिय विश्यों के एक विशिष्ट समुच्च का भोग करता है मूर्ख ना तो समझ पाते हैं कि जीव किस परकार अपना शरीर त्याग करता है, ना ही वे यह समझ पाते हैं कि प्रकृती के गुनों के अधीन वे किस तरहां इस शरीर का भोग करता है, लेकिन जिसकी आंखे ज्यान में प्रशिक्षित होती हैं, वे है यह सब देख सकता है आतम साक्षातकार को प्राप्त कर प्रतनशील योगी जन यह सब स्पष्ट रूप से देख सकते हैं लेकिन जिनके मन विक्सित नहीं है और जो आतम साक्षातकार को प्राप्त नहीं है वे प्रतन करके भी यह नहीं देख पाते कि क्या हो रहा है सूर्य का तेज जो सारे विश्व के अंधकार को दूर करता है मुझसे ही निकलता है चंद्रमा तथा अगनी के तेज भी मुझसे उत्वन है मैं परतेएक लोग में प्रवेश करता हूँ और मेरी शक्ती से सारे लोग अपनी कक्षा में स्थित रहते हैं मैं चंद्रमा बनकर समस्त वनस्पतियों को जीवन रस्परदान करता हूँ मैं समस्त जीवों के शरीर में पाचन अगनी हूँ और श्वास पर श्वास मैं रहे कर चार परकार के अन्नों को पचाता हूँ मैं परतेएक जीव के हरीदय में आसीन हूँ और मुझसे ही समरिती ज्यान तथा विसमरिती होती है मैं ही वेदों के द्वारा जानने योग्य हूँ निसंदे है मैं वेदांत का संकलन करता तथा समस्त वेदों को जानने वाला हूँ जीव दो परकार के हैं च्युत और अच्युत भौतिक जगत में परतेक जीव च्युत अक्षर होता है और अधियात्मिक जगत में परतेक जीव अच्युत अर्थात अक्षर होता है इन दोनों के अतिरिक्त एक परमपुरुश परमात्म है जो साक्षात अविनाशी भगवान है और जो तीनों लोकों में प्रवेश करके उनका पालन कर रहा है चूकि मैं अक्षर तथा अक्षर दोनों के परे हूँ और चूकि मैं सर्वश्रेष्ट हूँ अतैव मैं इस जगत में तथा वेदों में परम पुरुष के रूप में विख्यात हूँ जो कोई भी मुझे संश रहित होकर पुर्शोत्तम भगवान के रूप में जानता है वेह सब कुछ जानने वाला है अतैव हे भरत पुरुष हे भरत पुत्र वेह व्यक्ति मेरी पूर्ण भक्ति में रत होता है हे अनग यह व्यदिक शाष्ट्रों का सरभादिक गुप्त अंश है जिसे मैंने अब प्रकट किया है जो कोई इसे समझता है वेह बुद्धिमान हो जाएगा और उसके प्रियास पूर्ण होगे पुर्षोतम मास्क में इस स्तूति का पुर्षोतम योग जो चैप्टर 15 है भगवत गीता का इसको हमें रोज पठन पाठन श्रवन करना चाहिए हरी बोल हरी कृष्ण अभिहम श्रीमत भागवतम दशम सकंद भागदो इसमें अध्याय 14 ब्रह्माजी द्वारा भगवान श्री कृष्ण की स्तूति पढ़ेंगे इस सध्याय में ब्रह्माजी द्वारा नंद नंदन भगवान श्री कृष्ण की स्तूती का वर्नन हुआ है श्री भगवान को प्रसंद करने के लिए ब्रह्माजी ने सरप्रतम उनके दिव्य अंगों की स्तूती की और फिर यह घोशित किया कि उनके माधूरे की मूल पहचान को समझ पाना उनके एश्वरे की अपेक्षा अधिक कठिन है वैदिक प्रमानों से प्राप्त दिव्य ध्वनी के श्रवन तथा कीर्तन की भक्ति मै विधी द्वारा ही श्री भगवान की अनभूती की जा सकती है वैदिक प्रमान के अतरिक्त अन्य विधियों से इश्वर की अनभूती करने का प्रियास निरर्थक है असीम अध्यात्मिक गुनों के आगार श्री भगवान का रहस्य अचिन्त है इसे समझ पाना निर्विशेश ब्रम्ह से भी अधिक कठिन है केवल भगवत कृपा से ही उनके जश को समझा जा सकता है अंत में इसके अनभूती होने पर ब्रम्ह जी ने अपने कारियों की बारंबार भर्चना की और यह स्विकार किया कि ब्रम्हांड के परम आश्रे भगवान श्री कृष्ण ही उनके अपने पिता आदी नरायन है इस तरह ब्रह्माजी ने श्री भगवान सिक्षमा जाचना की तत पश्चात ब्रह्माजी ने श्री भगवान की अचिंत एश्वर्य का गुनगान किया और जिन जिन बातों में ब्रह्माजी तथा श्री विश्नु से भिन हैं जिन जिन कार्णों से श्री भगवान देवताओ पशुओं इतियादी की जोनियों में जनम लेते हैं जिस वरकार से शिव भगवान सनातन लिलाएं करते हैं उन सबका तथा भौतिक जगत की नश्वर्ता आदिका वर्नन किया शिव भगवान को जान लेने पर जीवात्मा भव बंधन से मोक्ष प्राप्त कर सकता है किन्तु भगवान श्री कृष्ण के सकारूप को भ्रामत मान कर मूर्ख लोग श्री भगवान के चर्न कमलों को चोड़कर प्रमात्मा की अन्यत्र जोर खोज करते हैं किन्तु उनकी व्यर्थ की यह खोज उनकी मूर्खता का स्पष्ट परमान है श्री भगवान की कृपा के बीना उनके सत्य को समझने का कोई उपाय ही नहीं है इस निशकर्ष को स्थापित करके ब्रह्माजी ने ब्रजवासियों के महान सोभाग्यक का विशलेशन किया और तब स्तूति की कि अच्छा होता यदिवे स्वायां में एक त्रिन कुंज तथा लता के रूप में वहां उत्पन ह हुए होते इस संदेहे व्रिंदा वनवासियों के आवास भोतिक जगत के बंधी ग्रह नहीं है अभी तो ज्ञानियों तथा योगियों द्वारा भी इन आवासों की कामना की जाती है दूसरी ओर कोई भी आवास जिसका भगवान श्री कृष्ण से बंधन नहीं होता है वह भौतिक जगत का बंधी ग्रही होता है अंत में ब्रम्हा जी ने श्री भगवान के चर्न कमलो पर अपने आपको पूनत्या स्मर्पन कर दिया और बारंबार उनकी प्रशंशा करते हुए उनकी परदक्षिना की और विदा ली ततपश्चा श्री कृष्ण ने ब्रम्हा जी द्वारा चुराएगे सारे पश्वों को एकत्र किया और उनको लेकर जमना तट पर पहुंचे जहां ग्वाल बाल भोजन कर रहे थे जो मित्रगन पहले ही पहले वहां बैठे थे भगवान श्री कृष्ण की माया के कार्ण उन्हें इसका रंच भर भी पता नहीं चला कि क्या हुआ है अतह जब भगवान श्री कृष्ण बचरों के साथ आए तो उन्होंने पूछा अरे आप तो इतनी जल्दी लोटाए बहुत अच्छा हुआ जब तक आप नहीं थे हमने एक ग्रास भी नहीं तोड़ा आईए और खाईए ग्वालबालों की बात पर भगवान श्री कृष्ण हंसते हुए उनके साथ भोजन करने लगे भोजन करते हुए श्री कृष्ण ने किशोर मित्रों से अजगर के चमरे की और संकेत किया तो बालकों ने सोचा शायद श्री कृष्ण ने अभी अभी इस भ्यानक सर्प को मारा है बाद में उन्हों ने वरिंदावन वासियों को भगवान श्री कृष्ण द्वारा अगासुर के वध का वरितांत कह सुनाया इस प्रकार ग्वाल बालों ने भगवान श्री कृष्ण की बाले काल की लिलाओं का वर्नन किया यदपी श्री भगवान की पोगंड आजू छे से लेके दस वर्ष प्ररंब हो चुकी थी श्रील शुकदेव गोस्वामी यह बताते हुए इस अध्याय को समाप्त करते हैं कि गोपियां किस तरहां श्री कृष्ण को अपने पुत्रों से भी अधिक प्यार करती थी तो अभी हम ब्रम्हा जी की स्तूतियां पढ़ेंगे क्या कहा उन्होंने स्तूति में भगवान की ब्रम्हा जी ने कहा हे प्रभू आप ही एक मात्रपुज्य भगवान हैं आप ही पून पुर्शोत्तम प्रमेश्वर हैं अते आपको प्रसन करने के लिए मैं आपको सादर नमस्कार करता हूँ और आपकी स्तूति करता हूँ हे ग्वाल नरेश पुत्र आपका दिवश्रीर नवीन बादलों के समान घन श्याम है आपके वस्त्र बिजली के समान देदिप्यमान है और आपके मुखमंडल का सौंद्रे गुंजा के बने आपके कुंडलों से तथा सिर पर लगे मोर पंक से बढ़ जाता है अनेक वनफूलों तथा पत्यों की माला पहने तथा चराने की छड़ी, लकुटी, श्रिंग और वंशी से सज्जित आप अपने हाथ में भोजन का ग्रास लिये हुए सुन्दर रीती से खड़े हुए है हे प्रभू ना तो मैं ना ही कोई अन्य आपके इस दिव्वे श्रीर के समर्थे का अनुमान लगा सकता है जिसने मुझ पर इतनी कृपा दिखाई है आपका श्रीर आपके शुद्ध भक्तों की इच्छा पूरी करने के लिए प्रकट होता है यद भी मेरा मन भौतिक कार्यकलापों से पूर्ण रुपेन विरत है तो भी मैं आपके सकार रूप को नहीं समझ बाता तो भला मैं आपके ही अंतर में आपके द्वारा अनुभव किये जाने वाले सुख को कैसे समझ सकता हूँ जो व्यक्ति अपने परतिष्ठित समाजिक पदों पर रहते हुए घ्ञान विधी का तिरसकार करते हैं और मन वचन और कर्मों से आपके तथा आपके कार्यकलापों के गुनगान के परती समान व्यक्त करते हैं और आप तथा आपके द्वारा उचारित इन कथाओं में अपना जीवन निवचावर कर देते हैं, वे निश्चित रूप से आपको जीत लेते हैं, अन्य था आप तीनों लोकों में किसी के द्वारा भी अजय हैं हे प्रभू, आतम साक्षातकार का सरवत्तम मार्ग तो आपकी भक्ती ही है, यदि कोई इस मार्ग को त्याग करके ज्यान के अनुशिलन में प्रवरित होता है, तो उसे कलेश ही उठाना होगा, और उसे वांचित फल भी नहीं मिल पाएगा, जिस तरहां थोथी भूसी को देश लगता है, हे सर्वशक्ति मान प्रभू, भूत काल में इस संसार में अनेक जोगी जनों ने अपने करतव्य निभाते हुए तथा अपने सारे प्रयासों को आपको अरपित करते हुए भक्ती पद प्राप्त किया है, हे अच्यूत आपके श्रवन तथा कीर्तन द्वा संपन ऐसे भक्ती से वे आपको जान पाए और आपकी शरन में जाकर आपके परमधाम को प्राप्त कर सके, किन्तु अभक्त गन आपके पूर्न सकार रूप में आपका अनुभव नहीं कर सकते, फिर भी हरीदय के अंदर आत्मा की परत्यक्ष अनुभूती द्वारा वे नि संद्रिय विश्यों के प्रति आसक्ती से शुद्ध कर लें, केवली स्वीधी से ही उनके समक्ष आपका निर्विशेश पहलू प्रकट हो सकेगा। आत्पून पुर्षोतम प्रमेश्वर में नीहित असीम दिव्य गुनों का आकलन कर सके। ऐसे भगवान समस्त जीवात्माओं के कल्यान के लिए इस धर्ती पर अवतरित हुए हैं। वह अवश्य ही मोक्ष का भागी होता है क्योंकि यह उसका अधिकार बन जाता है। हे प्रभू मेरी अशिष्टता को जरा देखें आपकी शक्ती की प्रिक्षा करने के लिए मैंने अपनी माया मई शक्ती से आपको आच्छादित करने का प्रत्न किया। जबकि आप असीम तथा आधी प्रमात्मा है जो माया पतियों को भी मोहित करने वाले हैं। आपके सामने भला मैं क्या हूँ। विशाल अगनी की उपस्थिती में तो मैं तो छोटी सी चिंगारी की तरह हूँ। अतैव हे अच्युत भगवान कृप्या मेरे अप्राधों को क्षमा कर दे। मैं रजोगुन से उत्पन हुआ हूँ। और स्वयम को आप से प्रिथक सवतंत्र नियंता मानने के कारण मैं निरामूर्ख हूँ। अज्यान के अंधकार से मेरी आँखे अंधी हो चुकी हैं। जिसके कारण मैं अपने आपको ब्रह्मान का अजन्मा सत्रिष्टा समझ रहा हूँ। किन्तु मुझे आप अपना सेवक माने और अपनी दया का पात्र बना ले। काहां मैं अपने हाथ के साथ बालिष्टों के बराबर एक शुद्र प्रानी जो भौतिक प्रकृती, समग्र भौतिक शक्ती, मिथ्या, अहंकार, अका, श्वाजू, जल तथा पृत्वी से बने घड़े जैसे ब्रह्मान से घिरा हुआ हूँ। और कहां आपकी महिमा, आपके शरीर में रोम कूपों से होकर असंख्य ब्रह्मान लूसी प्रकार आजा रहे हैं, जिस तरहां किड़की की जाली के छेदों से धूल कन आते जाते रहते हैं। हे प्रभू अधौक्षज, क्या कोई माता अपने गर्भ के भीतर स्थित शिशु द्वारा लात मारे जाने को अपराद समस्ती है? क्या आपके उदर के बाहर वास्तव में ऐसी किसी वस्तु का अस्तित्व है, जिसे दार्शनिक जन वास्त्विक या अवास्त्विक की उपाधी प्रदान कर सके? हे प्रभू ऐसा कहा जाता है कि जब प्रले के समय तीनों लोक जल मगन हो जाते हैं, तो आपके अंश नारायन जल में लेड़ जाते हैं, उनकी नाभी से धीरे धीरे एक कमल का फूल निकलता है, और उस फूल से ब्रह्मा जी का जनम होता है, अवश्य ही यह वजन जूठे नहीं है, तो क्या मैं आप से उत्पन नहीं हूँ? हे परम्नियंता, परतेग देहधारी जीव के आत्मा तथा समस्त लोकों के शाश्वत शाक्षी होने के कारण क्या आप आदी नारायन नहीं है? निस संदे भगवान नारायन आपके ही अंश हैं, और वे नारायन इसलिए क वे सत्य हैं, आपकी माया से उत्पन नहीं है? हे परभू, यदि संपून ब्रह्मान को शरम देने वाला आपका यह दिव श्रीर वास्त में जल में शायन करता है, तो फिर आप मुझे तब क्यों नहीं दिखे जब मैं आपको ढून रहा था? और जब मैं आपने हरीदय में आपके दर्शन नहीं कर पा रहा था, तब क्यों आप सहसा प्रकट हो गए? हे प्रभू, आपने इसी अवतार में यह सित्ध कर दिया है, कि आप माया के परम नियंत्रक हैं, यदिपी आप अब इस ब्रह्मान के अंदर हैं, किन्तो ब्रह्मान का समस्त सर्जन आपके दिव शरीर के अंदर है, आपने इस तथे को माता यशोदा के समक्ष अपने उदर के अंदर ब्रह्मान दिखला कर परदर्शित कर दिया है, जिस प्रकार आप सहित यह संपून ब्रह्मान आपके उदर में परदर्शित किया गया था, उसी प्रकार अब यह उसी रूप में यहां पर प्रकट हुआ है आपकी अचिन्त शक्ति की विवस्था के बिना भला ऐसा कैसे घटित हो सकता है क्या आपने आज मुझे यह नहीं दिखलाया कि आप स्वयम तथा इस रिष्टी की प्रतेक वस्तु आपकी अचिन्त शक्ति के ही प्रकटे हैं सरप्रतम आप अकेले प्रकट हुए तद पश्चात अवरिंदावन के बच्डों तथा आपने मित्र गवालबालों के रूप में प्रकट हुए इसके बाद आप उतने ही चत्रभुजी विश्णू रूपों में भी प्रकट हुए जो मुझ सहित समस्त जीवों द्वारा पू दिव्विस्थिति से अपरिचित व्यक्तियों के लिए आप इस भौतिक जगत के अंश रूप में दिखते हुए अपने आपको अपनी अचिंत शक्ती के अंश द्वारा प्रकट करते हुए अवतरित होते हैं इस प्रकार ब्रह्मांड के स्रिजन के लिए आप मेरे अर्थ अपने ही श्री विष्णु रूप में तथा इसके संघार के लिए आप त्री नेत्रशिव के रूप में प्रकट होते हैं हे प्रभु हे परमसत्रिष्टा एवमस्वामी यदपी आप अजन्मा हैं किन्तु श्रधा विहीन असरों के मिथे गरव को चूर करने तथा अपने संत सद्रिश भक्तों पर दिया दिखाने के लिए आप देवताओं, रिश्यों, मनुश्यों, पशुओं तथा जल्चरों तक के बीच में जनम लेते हैं हे भूमन, हे पून पुशोतम भगवान, हे परमात्मा, हे जोगेश्वर आपकी लिलाएं इन तीनों लोकों में निरंतर चलती रहती हैं किन्तु इसका अनुमान कौन लगा सकता है कि आप कहां, कैसे और कब अपनी अध्यात्मिक शक्ती का प्रजोग कर रहे हैं और इन असंख्य लिलाओं को संपन्न कर रहे हैं इस रहस्य को कोई नहीं समझ सकता कि आपकी अध्यात्मिक शक्ती किस प्रकार से कारे करती है अतह यह संपून ब्रम्हांड जो की स्वपन के तुल्य है प्रकृती से असत है फिर भी वास्त्विक प्रतीत होता है और इस प्रकार यह मनुश्य की चेतना को प्रचन कर लेता है और बारंबार होने वाले दुख का कारण बनता है यह ब्रम्हांड सत्य इसलिए परतीत होता है क्योंकि यह आप से उद्भूत माया की शक्ती द्वारा प्रकट किया जाता है जिनके असंख्य दिव्वे रूप शाश्वत सुख तथा ज्यान से पूर्ण है आप ही परमात्मा आदी पूर्ण प्रशोतम भगवान परम सत्य प्रकट अनंत तथा अनादी है आप शाश्वत तथा अच्युत पूर्ण अद्वित्य तथा समस्त भौतिक उपाधियों से मुक्त है ना तो आपके सुख को रोका जा सकता है ना ही आपको भौतिक कलमश से कोई संबंध है आप विनाश रहित और अम्रित हैं जिन्होंने स तूर्य जैसे अध्यात्मी गुरू से ग्यान की स्पष्ट द्रिष्टी प्राप्त कर ली है वे आपको समस्त आत्माओं के आत्मात था हर एक के परमात्मा के रूप में देख सकते हैं इस तरहां आपको आदिपूरुश सवरूप समझ कर वे माया रूपी भवसागर को पा ही नहीं वे अपना भय त्याग देता है इसी प्रकार जो लोग आपको समस्त आत्माओं जीवों के परमात्मा के रूप में नहीं पहचान पाते उनके लिए विस्त्रित माया मय भौतिक अस्तित्व उत्पन होता है किन्तु आपका ज्यान होने पर वे तुरंत दूर हो जात है भव बंधन तथ मोक्ष दोनों ही अज्यान की अभिव्यक्तियां है सच्चे ज्यान की सीमा के बाहर होने के कारण इन दोनों का अस्तित्व मिड़ जाता है जब मनुष्य ठीक से यह समझ लेता है कि शुद्ध आत्मा पदार्थ से भिन और सदैव पूर्ण त्या चेतन ह उस समय बंधन तथा मोक्ष का कोई महत्व नहीं रहता जिस प्रकार सूर्य के परिपेक्ष्य में दिन तथा रात का कोई महत्व नहीं होता जरा उन अग्यानी पुर्षों की मूर्खता तो देखिए जो आपको मोह की भिन अभिव्यक्ति मानते हैं और अपने को जो की वास परम पुरुष आप से बाहर अन्यत्र की जानी चाहिए। प्रभु यदि किसी पर आपके चर्ण कमलों की लेश मत्र भी कृपा हो जाती है तो वह आपकी महानता को समझ सकता है। जीवन में ब्रम्हा जी के रूप में या दूसरे जीवन में जहां कभी कहीं भी जनम लूँ मेरी गन्ना आपके भक्तों में से एक में हो। प्रातना करता हूँ कि चाहे पशुजोनी में ही सही। प्रातना संतोश नहीं हुआ होगा। नंद महराज सारे ग्वाले तथा ब्रज भूमी के अन्य सारे निवासी कितने भाग्यशाली हैं। उनके सोभाग्य की कोई सीमा नहीं है क्योंकि दिव्य अनंद के स्तोत्र परम सत्य अर्थात सनातम परम ब्रम उनके मित्र बन चुके हैं। व्रिंदावन के इन निवासियों की सोभाग्य सीमा कानुमान नहीं लगाया जा सकता। फिर भी विविद इंद्रियों के ग्यारा अधिष्ठाता देवता हम जिन में शिवजी प्रमुक हैं, सरवाधिक भाग्यशाली हैं, क्योंकि वरिंदावन के इन भक्तों की इंद्रियां वे प्याले हैं, जिन से हम आपके चर्न कमलों का अम्रित तुल्य मादक मधु पे पार पीते हैं, मेरा संभावित परमसोभाग्य यह होगा, कि मैं गोकुल के इस वन में जनम ले सकूं, और इसके निवासियों में से किसी के भी चर्न कमलों से गिरी हुई धूल से अपने सिर पर अभिशेक कर सकूं, उनका समस्त जीवन सार पून पुर्शोत्तम भगवान हैं, जिनके चर्न कमलों की धूल की खोज आज भी वैदिक मंत्रों में की जा रही है, मेरा मन मोहोगरस्त हो जाता है, जब मैं यह सोचने का प्रियास करता हूँ, कि कहीं भी आपके त्रिक्तन्य कोई पुरसकार, फल क्या हो सकता है, आप समस्त वर्दानों के सकार रूप है जिने आप वरिंदावन के गवाल जाती के निवासियों को परदान करते हैं, आपने पहले ही उस पूतना द्वारा भक्त का वेश बनाने के बदले में उसे तथा उसके प्रिवार वालों को अपने आपको दे डाला है, अतै वरिंदावन के इन भक्तों को देने के लिए पास बचा ही क्या है जिसके घर, धन, मित्रगन, प्रिये, परीजन, शरीर, संताने तथा प्रान और हरिदय सभी केवल आपको समर्पित हो चुके हैं। पावों की बेडिया वनी रहती हैं। जहां तक मेरा संबंध है, मैं इस वर्षय में कुछ अधिक नहीं कहना चाहता। हे प्रभू, मैं तो इतना ही कहूंगा कि जहां तक आपके एश्वरियों की बात है, वे मेरे मन, शरीर तथा शब्दों की पोहँच से बाहर हैं। हे कृष्ण, अब मैं आपसे विदा लेने की अनुमती लेने के लिए विनीत भाव से अनुरोध करता हूं। वास्त में आप समस्त वस्तूओं के ग्याता तथा दृष्टा हैं। आप समस्त ब्रह्मांडों के स्वामी हैं। फिर भी मैं आपको यह एक ब्रह्मांड अर्पित करता हूं। शेश्री कृष्ण आप कमल तुल्य वरिष्णी कुल को सुख परदान करने वाले हैं। और पृत्वी देवता ब्रह्मांड तथा गायों से युक्त महासागर को बढ़ाने वाले हैं। आप अधर्म के गहन अंधकार को दूर करते हैं और इस पृत्वी में प्रकट हुए असुरों को विरोध करते हैं। हे पूर्ण पुर्शोत्तम भगवान जब तक यह ब्रह्मांड बना रहेगा और जब तक सूर्य चमकेगा मैं आपको सादर नमसकार करता रहूंगा। पर नतमस्तक हुए तत्पश्चात ब्रह्मांड के नियुक्त सत्रिष्टा अपने लोक में लोट आए। Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 राम राम हरी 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 क्रिश्ण। इस वीडियो को जादा से जादा शयर करें ताकि पुश्वत्य मास्का जो फाइदा है वो सब ही ले सकें आप अपने relatives, अपने friends को, सब को यह share करें और उनको कहें कि यह स्तुत्यां रोज सुनें, हरी बोल